शासन प्रशासन भले ही दिव्यांगों के लिए लाख दावे कर रही हो, लेकिन जमीनी स्तर पर यदि देखा जाए तो हकीकत कुछ और ही सामने आती है। हम बात कर रहे हैं उमरिया जिले के पाली विकास खंड के ग्राम सरवाही कला, जहां एक आदिवासी 100 प्रतिशत दिव्यांग युवक, जिसे आज तक पेंशन के अलावा और कोई अन्य शासकीय लाभ नहीं मिल रहा। आदिवासी दिव्यांग युवक संग्राम सिंह से जब बात की गई तो उन्होंने बताया उन्हें पढ़ाई करने का शौक है और अपनी पढ़ाई के लिए स्वयं फीस देनी पड़ती है। पिता साधारण किसान है। संग्राम सिंह ने अपनी पढ़ाई चालू रखने के लिए घर पर ही छोटी सी दुकान संचालित की है, जिससे युवक की पढ़ाई के लिए फीस का गुजारा हो सके। वहीं संग्राम सिंह ने बताया कि वह अपनी समस्या को लेकर प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान, क्षेत्रीय विधायक मीना सिंह एवं कलेक्टर तक से मदद के लिए गुहार लगा चुके हैं, लेकिन उन्हें सिवाय आश्वासन के और कुछ भी नहीं मिला।
अभी योजनाओं का लाभ में सिर्फ़ पेंशन बस मिलता है।
पेंशन बस मिलती है।
जी।
शिक्षा को लेकर क्या कुछ आपको योजनाओं का लाभ मिलता है?
शिक्षा की तरफ़ से कोई लाभ नहीं, जितना फ़ीस सभी का लगता है, उतना मेरे से भी लिया जाता है।
क्या इसके लिए आपने कहीं क्योंकि अभी आपने पढ़ाई भी कर रहे हैं, जॉब भी करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या आपने कहीं अभी किसी से बातचीत की, किसी से मिले आप?
जी। जी, मैं जॉब भी करना चाहता जी, शिवराज सिंह से भी मिला, मीना सिंह विधायक से भी मिला, और शिवनारायण से भी मिला, और कलेक्टर साहब से भी मिला।
जी। तो क्या बोले उन्होंने, क्या कुछ बोला?
बस यही आश्वासन दिए कि दो तीन दिन बाद बताते हैं।
जी जी।